दोस्तों, भारत इस समय जी ट्वेंटी समिट होस्ट कर रहा है और इसमें एक यादगार लम्हा जुड़ चुका है। जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन हो चुका है क्योंकि अफ्रीकन यूनियन को भी जी ट्वेंटी में शामिल कर लिया गया है। जब पीएम नरेंद्र मोदी ने अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी में शामिल करने की घोषणा की तो उसके बाद अफ्रीकन यूनियन के प्रेसिडेंट ने भारत के प्रधानमंत्री का किस तरीके से आभार व्यक्त किया है वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं चाइना के जिनपिंग की। उन्होंने जी ट्वेंटी समिट में आने से इनकार कर दिया क्योंकि उनका पेट दर्द करने लग गया था ऐन मौके पर। इसीलिए साथ में उन्होंने कहा कि मेरा अकेले का पेट दर्द नहीं करता है, साथ में पुतिन जी का भी हाजमा खराब हो चुका है। इसीलिए दोनों ने भैया छुट्टी मार ली है, बंक मार लिया है जी ट्वेंटी समिट से। लेकिन जब ये इतनी बड़ी सूचना सामने आई कि अफ्रीकन यूनियन को इसमें शामिल कर लिया गया है जी ट्वेंटी में, उसके बाद से उनके नए आने के बारे में पूरी दुनिया में कोई बात ही नहीं कर रहा है। इनफैक्ट रशियन और चाइनीज मीडिया भी इसी बात के ऊपर जोर देने पे लगा हुआ है कि कैसे भारत की प्रेसिडेंसी के अंदर इतना बड़ा ये जो स्टेप जी ट्वेंटी ने उठाया है और अफ्रीका को, जिसका कोई नेतृत्व नहीं था जी ट्वेंटी में, उन्हें भी एक परमानेंट सीट दे दी गई है अपनी बात रखने के लिए ग्लोबल इकोनॉमीज में। ये बात पहले से तय थी कि अफ्रीका महाद्वीप का भी एक प्रतिनिधित्व होना चाहिए जी ट्वेंटी में, जिसे कि जी ट्वेंटी वन बाद में किया जाएगा। लेकिन कब किया जाएगा इस बात पर श्योरिटी नहीं थी और भारत ने इसी बात का फायदा उठाया है। मैं देख रहा था जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सभी प्रतिनिधित्व देशों के वहां मौजूद थे, उनसे पूछा था कि हम अफ्रीका महाद्वीप को जी ट्वेंटी में परमानेंट सीट के लिए आमंत्रित कर रहे हैं, तो अगर किसी को कोई आपत्ति है तो वो बता सकता है। किसी ने भी चूं भी नहीं की, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि अफ्रीका से उनके रिश्ते खराब हो। जैसे कि आपको पता है कि फ्रांस को लेकर अफ्रीका में अभी इस समय काफी नकारात्मक माहौल बना हुआ है, क्योंकि एक फ्रेंच कॉलोनी जो कि कह सकते हैं कि अभी भी फ्रेंच कॉलोनी है, इनडायरेक्ट तरीके से वहां फ्रांस रूल करता है, तो वहां पर लोगों ने बगावत कर दी है सेना के साथ मिलके। ठीक वैसा ही कोई भी नहीं चाहता कि उनके रिश्ते अफ्रीका महाद्वीप के साथ, अफ्रीका के लोगों के साथ खराब हो। उनकी आबादी की बात करें तो अफ्रीकन यूनियन में 50 देश आते हैं और उनकी आबादी टोटल एक अरब पच्चीस करोड़ के आसपास है। अब इतनी बड़ी आबादी जिसमें कि इंडस्ट्रियलाइजेशन अभी होना बाकी है, जो कि ऑयल रिच है, जिनके पास दुनिया के सबसे ज्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जो कि अभी इकोनॉमिक बूम देखेंगे, सभी चाहते हैं कि उनसे फायदा लिया जाए और उनके साथ मिल के आगे बढ़ा जाए, जिससे कि म्यूचुअल बेनिफिट हो सभी देशों को। ठीक यही मौका अगर भारत की जगह चाइना होता तो चाइना भी यही गेम खेलना चाहता था, लेकिन भारत ने ये पहले खेल दिया। और चाइना ने आपको पता है कि जिनपिंग ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी जी ट्वेंटी को मतलब गुड़ गोबर करने की। अरुणाचल में जब मीटिंग हुई थी वो भी इन्होंने नहीं की, उसके बाद कश्मीर में इवेंट हुआ वो भी इन्होंने बाइकआउट कर दिया, और जब मेन इवेंट आया तो वहां भी इनके चिंगपिंग नहीं आए। लेकिन ये जो प्रो गेमर मूव चली है जी ट्वेंटी को जी ट्वेंटी वन बनाने की, जिसने भी इसका दिमाग लगाया है सही टाइम पे लगाया है। जो देश अनुपस्थित थे ना, उनकी अनुपस्थिति को इसने नेग्लेक्ट कर दिया है, कोई फर्क ही नहीं पड़ा है। मैं देख रहा था पूरे इवेंट में किसी ने कोई मिस ही नहीं करता। हाँ, चाइना को तो कोई कैसे मिस करेगा, सब वैसे ही परेशान रहते हैं उनसे, लेकिन रशिया को भी कोई मिस नहीं कर रहा था। और ये सबसे बड़ी बात थी क्योंकि यहाँ पे यूक्रेन वाला एजेंडा अभी स्टार्ट हुआ नहीं है। ये वेस्टर्न कंट्रीज आके यहाँ अभी नाच गाना करेंगे यूक्रेन के नाम का। वो देखते हैं कि भारत सरकार और इंडियन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री कैसे हैंडल करती है जी ट्वेंटी मीटिंग में। लेकिन जो रशिया और चाइना का जो नाच गाना अलग से होना था वो भैया मिस हो चुका है और शायद अच्छे के लिए हुआ है। हाँ, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लावरोव आए हैं और उन्होंने ये कहा था कि वो डिक्लेरेशन होगा जो जी ट्वेंटी का, उस पर साइन नहीं करेंगे अगर उनकी बात को जी ट्वेंटी के डिक्लेरेशन में शामिल नहीं किया जाता है तो। तो ये एक, ये जो एक दो पेचीदगियां रह गई है, इसे ध्यान से सरकार कैसे मतलब गाड़ी निकालती है यहां से ना, ये देखने वाली बात होगी। बाकी अब तक जो, जो इवेंट अभी चला है और जो जिस तरीके से जा रहा है बहुत ही सक्सेसफुल मैं इसे कहूंगा। और अब देखते हैं वो ऐतिहासिक वीडियो जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जी ट्वेंटी को जी ट्वेंटी वन में बदल दिया और उसके बाद अफ्रीकन यूनियन के प्रेसिडेंट ने किस तरीके से गले लगकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का आभार व्यक्त किया है।
की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थायी सदस्यता दी जाए। मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताव पर हम सबकी सहमति है। आप सबकी सहमति से आगे की कार्रवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थायी सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता हूं। एक्सेलेंसी, इसके साथ ही मैं मीडिया।